जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। आप कोई भी काम करो, लेकिन अगर आप उसमें अपनी गलती को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हो कि आपने कुछ गलत किया है, तो कहीं ना कहीं वो चीज़ आपके लिए ही नासूर बन जाएगी। क्यों? क्योंकि आप अपनी उस गलती में भी कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ सही ढूंढने की कोशिश करते रहोगे जो कि वहाँ पर मौजूद नहीं है। हाँ, एक दो परसेंट, पाँच परसेंट हो सकता है उसमें कुछ ना कुछ सही आपको मिल जाए, लेकिन वो आपकी अगली जो भी आप प्रोजेक्ट करते हो उसके प्रेरणा तभी बनता है जब आप अपने उस पंचानवे परसेंट को गलत मानने की ताकत रखते हो। Laal Singh Chaddha के साथ जो हुआ हमने सभी ने देखा, उसमें क्या गलती हुई, कहाँ पे क्या हुआ, क्या लोगों को पसंद नहीं आया। आज की डेट में मतलब अब मूवी को रिलीज़ हुए करीब करीब एक महीना होने को जा रहा है, बीस एक दिन हो चुके हैं, तो ऐसे में आज की डेट में हमारे पास इतना डेटा मौजूद है कि आप बैठ के शांति से एनालिसिस कर सकते हो कि Laal Singh Chaddha के साथ कहाँ पर क्या चीज़ गलत हुई है। मसलन कि अगर मैं ये वीडियो बना रहा हूँ और आप लोगों को ये वीडियो पसंद नहीं आता तो तीन दिन बाद मेरे को यूट्यूब इतना डेटा दे देगा जिससे कि मैं ये पता कर सकता हूँ कि यार ये वीडियो क्यों नहीं चला, क्यों पब्लिक ने इसके ऊपर मेरे को हिट नहीं दी है, या फिर पब्लिक को इसमें क्या चीज़ गलत लगी, सारी इन्फॉर्मेशन मुझे मिल जाएगी। लेकिन अगर उसके बाद भी मैं इस इन्फॉर्मेशन को देखने के बाद समझने की कोशिश ना करूं कि यार आखिर क्या मुझसे गलती हुई है, तो मुझे नहीं लगता मुझसे बड़ा बेवकूफ़ कोई होगा। अब ऐसे में अगर हम बात करें उन लोगों की जो लोग थोड़े बहुत पैसे वाले होते हैं, इन्फ्लुएंशियल होते हैं, जिनके आसपास में ऐसे लोग मौजूद होते हैं जिनका काम सिर्फ जी हजूरी करना होता है और चम्मच बन के साथ में घूमना होता है, ऐसे लोगों के बीच में बैठकर आप वैसे भी कभी भी सेल्फ एनालिसिस नहीं कर सकते। और मुझे ऐसा लगता है कि आज की डेट में यदि आप एक छोटा सा भी बिजनेस कर रहे हैं तो आपके लिए सॉर्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सॉर्ट एनालिसिस आपको बहुत सारी चीज़ें बता देता है कि आप अपनी स्ट्रेंथ देखिए, वीकनेस देखिए, अपॉर्चुनिटी देखिए, थ्रेट देखिए। लेकिन ये चीज़ें भी आप तब देखोगे ना जब आप उस चीज़ के लिए ओपन होगे। जब आप अपने दिल को खोल के उस चीज़ को एक्सेप्ट ही नहीं कर रहे हो कि ऐसा कुछ हुआ है, तो फिर आप कुछ भी नहीं कर सकते। Atul Kulkarni जो कि रंग दे बसंती में हमें दिखाई दिए थे, लेकिन अब इस बार हमें वो Laal Singh Chaddha के राइटर के तौर पर दिखे। अब Laal Singh Chaddha के साथ क्या हुआ हम सभी जानते हैं, और Laal Singh Chaddha के इसी हश्र के ऊपर उन्होंने एक मिलता जुलता सा ट्वीट किया है और उस ट्वीट के ऊपर उन्होंने comment सेक्शन जो है बंद भी कर दिया है। अब जब इंसान किसी ट्वीट के comment सेक्शन को बंद कर देता है ना, तभी उसके खिलाफ सबसे ज़्यादा लोगों की भावनाएं भड़कती हैं कि अरे भैया इसने ट्वीट के comment सेक्शन बंद किया, मतलब यहाँ पर दाल में कछु ना कुछ काला जरूर है। Atul Kulkarni ने ट्वीट किया कि when destruction is celebrated as if it was spectacle, the harsh truths are reduced to debris. अब इसका आखिरी का तो मुझे मतलब समझ में नहीं आया क्योंकि इतनी अच्छी इंग्लिश मेरी है नहीं, लेकिन शुरुआत में इन्होंने इतना ज़रूर लिखा है कि जब आ, किसी की बर्बादी को सेलिब्रेट किया जाने लगे तो उससे रिलेटेड इन्होंने कुछ लिखा है। अब बर्बादी को सेलिब्रेट किया जाने लगे, कौन बर्बाद हुआ है, किसे सेलिब्रेट किया गया, ये तो सब जानते ही हैं। अगर हम यहाँ पे Laal Singh Chaddha के संदर्भ में बात करें कि पब्लिक ने इसके फ्लॉप होने को क्यों सेलिब्रेट किया, तो देखिए क्या है कि जब किसी चीज़ को आप प्रेडिक्टेबल मानते हैं, जैसे कि अगर किसी ने कहा है कि नहीं यार वो तो फेल होगा ही होगा और वो फेल हो जाता है, तो वो इंसान क्यों नहीं क्रेडिट लेगा कि अरे मैं तो कह रहा था ये फेल होगा, क्यों? क्योंकि उसने पढ़ाई नहीं करी, उसका फोकस गलत था, दस तरह की चीज़ें आपको गिना सकता है। लेकिन अगर उसी लड़के ने उन चीज़ों को ध्यान दिया होता कि जो सामने वाला इंसान बोल रहा था कि मैं फोकस नहीं कर रहा हूँ, और उसने फोकस किया होता तो मुझे ऐसा लगता है उसका पेपर निकल जाता। Laal Singh Chaddha वालों ने यहाँ गलती कर दी। जान लेते पूरी खबर क्या है और अब सोशल मीडिया पर पब्लिक भाई साहब को क्या कुछ कह रही है ये भी जरा देख लेते हैं।
Aamir khan की फिल्म Laal Singh Chaddha इसी महीने रिलीज हुई थी, लेकिन बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह से फेल हुई। रिपोर्ट्स के मुताबिक करीब 180 करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने मात्र 127 करोड़ रुपए की कमाई करी है। फिल्म को कुछ रिव्यूज भी खास नहीं मिले। फिल्म को दरअसल सोशल मीडिया पर काफी नेगेटिव कैंपेन का सामना करना पड़ा और इसके साथ ही कई शहरों में फिल्म को बॉयकॉट और बैन करने की भी मांग उठी। अब फिल्म के इतने बुरे हाल के बीच में Laal Singh Chaddha के स्क्रीन राइटर Atul Kulkarni ने एक पोस्ट किया है जो कि सोशल मीडिया पर खासा वायरल हो रहा है। बता दें कि Laal Singh Chaddha Hollywood film Forrest Gump का हिंदी रीमेक है। इस फिल्म का स्क्रीन प्ले Atul Kulkarni ने लिखा है, मतलब उस मूवी को देखकर इन्होंने ही उसको टापा है। और इससे आमिर के साथ kareena kapoor खान, मोना सिंह और naga chaitanya अहम किरदार में रहे। अब देखिए, अतुल ने ट्वीट किया कि जब विनाश का बड़े स्तर पर जश्न मनाया जाए तो कड़वी सच्चाई कोई मायने नहीं रखती। अतुल ने हालांकि ये क्लियर नहीं किया कि वो किस बारे में बात करना चाहते हैं, लेकिन ट्विटर यूजर्स ऐसे कयास लगा रहे हैं कि हो सकता है कि अतुल Laal Singh Chaddha के बॉक्स ऑफिस फेलियर की बात कर रहे हों। इतना ही नहीं, अतुल ने इस ट्वीट के बाद रिप्लाईज का ऑप्शन भी ऑफ कर दिया है। तो जाहिर सी बात है ये तो लोगों को और छोड़ेगा। वैसे बता दें कि Laal Singh Chaddha अतुल की बतौर स्क्रीन राइटर पहली ही फिल्म थी। अब तक उन्होंने कई फिल्मों में एक्टिंग करी है। इतना ही नहीं, बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर के लिए 2 बार नेशनल अवार्ड से भी उनको नवाजा गया है। एक्टर लास्ट फिल्म और डिज्नी प्लस हॉटस्टार की सीरीज रुद्रा में नजर आए थे और उसके बाद से मतलब उनकी फिल्म Laal Singh Chaddha के बारे में ही उनका जिक्र हो रहा है। लेकिन अगर हम चलें और देखें भैया कि लोग अब ट्वीट के ऊपर रिप्लाई क्या कर रहे हैं उनको, तो वो देख के समझ में आएगा कि भाई पब्लिक की मनोदशा इस समय क्या है। सबसे पहले चंद्रकांत शर्मा लिखते हैं कि under what provisions you showed that Indian army recruited low IQ soldier, you idiots just blindly copied Namara's morons. मतलब देखिए सीधी सी बात है, इंडियन आर्मी में इतने कम आईक्यू के लोग ना आज भर्ती होते हैं ना ही पहले भर्ती हुआ करते थे। Laal Singh Chaddha में पूरा का पूरा सिनेरियो वियतनाम युद्ध का दिखाया गया था, जिस समय अमेरिका को सोल्जर्स की जरूरत थी और वो भर्ती कर रहे थे, भर्ती कर रहे थे। इंडिया के साथ कभी वो सिचुएशन नहीं आई। लेकिन ये बात वही है ना कि इंसान अपना दिमाग ही नहीं लगाएगा तो कैसे पता चलेगा। फैन ऑफ खली लिखते हैं डेब्रिस लाइक मतलब बर्बादी क्या है यहाँ पर, शून्य। ओ ले ले मेरी एंटी मेरी एंटी हिंदू फिल्म नहीं चल रही, अब मैं दिव्य ज्ञान दूंगा सबको। बहुत बढ़िया। This shows wrong people always stand with frauder and scamster. If you are talking about Twin Tower for one builder, you are targeting all common people who did case and who's watch your who watch your movies. If you are talking about destruction of Bollywood, well, as you sow, so you shall reap. बोए जो पेड़ बबूल का नीम कहाँ से होए, यही एग्जाम्पल है इसका। कायदा ने लिखा है exactly you are the ones who celebrated destruction of Bharat, You celebrated destruction of Hindu values, cultures. You celebrated Bharat as union of countries. You celebrate failure of Modi. You are habitual destruction celebrator. Why complain now? Shameless. Sunil लिखते हैं it's like your character in Rang De Basanti. <laughs> How a terrorist can be a friend of a soldier, this is an insult, cinematic liberty, shame. Stop blaming the audience because you are you and Aamir created a sub par product. जितनी बार तुम लोग सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन ना करके हम ऑडियंस में गलती निकालोगे, उतनी बार हम तुम्हारी फिल्में फ्लॉप कराएंगे। कर लो जितना हमें ब्लेम करना है कर लो, पब्लिक को ब्लेम करने से क्या ही होगा। तेजस लिखते हैं and what is the truth sir, सच क्या है बता दो। तान्या ने लिखा है कि he really thinks he made a masterpiece and boycott mixed him half of fame star. No mister Kulkarni, you made a crap movie with lack of screenplay and OTT acting by Aamir Khan. Boycott saved you from business of non-existent talent. Forrest Gump is not your cup of tea. You are not talented. Kishore ने लिखा है कि dear Atul, don't cry. Science atheism is ruthless, cruel and brutal. Once destruction is benefit for other, destruction is necessary for creation. Destruction is a form of creation. I praise people who boycotted Bollywood, who mock their uh, identity and dignity. देखिए क्या होता है, जब भी किसी चीज़ का विरोधाभास होता है तो ज़रूर होता है कि उस चीज़ को लेकर जो अगला डेवलपमेंट होता है वो काफ़ी अच्छा होता है, बशर्ते इसके कि आप उस बॉयकॉट को पॉजिटिव वे में लें या फिर उस नेगेटिविटी को पॉजिटिव वे में लें। अपम लिखते हैं कि Atul Kulkarni, Bollywood started a trend by ridiculing ethnic India values, culture and extolling everything that works towards the destruction. The backlash is well deserved. Siddharth ने लिखा है Atul Kulkarni, there is a huge shortage of idiots like you in India. When a film flops, you are telling it a global destruction event. The audience did not connect with the film just so much you guys are not able to digest. तो इस तरह के कुछ रिएक्शन है जो कि अब इस मूवी को लेकर या फिर यूं कहें कि इन भाई साहब के जो ट्वीट है उसको लेकर सामने आ रहा है और पब्लिक ने साफ तौर पर बता दिया कि भाई हमें ये चीज़ ऐसी ऐसी पसंद है और हमें ऐसी चीज़ ऐसी ऐसी पसंद नहीं है। अगर आप इसको लेकर कुछ कर सकते हो तो अच्छी बात है, नहीं कर सकते हो तो हमारे पास ओटीटी एक बहुत बेहतरीन ऑप्शन है जहां पर कि देखकर हम अपने मतलब की चीज़ें देख सकते हैं। आप लोगों का इस बारे में क्या कहना है मुझे comment करके ज़रूर बताएं। मेरे से फिलहाल नहीं। जय हिंद, जय भारत।